वेल्कम बैक दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसे आप एक लॉंग से कर सकते हैं अचूक वशी करन जी हां एक लॉंग से आप बना सकते हैं किसी को भी अपना अधीन आप उससे अपने मन की हर बात पूरी करवा सकत हैं तो आज का यह वीडियो है उन्हीं लोगों के लिए जो चाए के बहुत जादा शौकीन है जिन्हें चाए पीना और पिलाना बहुत पसंद है उनके लिए है हमारा यह वीडियो जिससे की आप चाए के द्वारा ही किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं आपको बस एक ब अच्छे मन से किसी पर भी इसका उपयोग कर सकते हैं और आपका जो उपाय है वो जरूर पूरा होगा आपको तुरंट इसका फल मिलेगा चाय एक ऐसी चीज है जिसका आम जिंदगी में बहुत इस्तमाल होता है आप इसका वशी करन करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से आप चाय पिला कर किसी को भी अपने वश्च में कर सकते हैं बस आपको करना क्या है एक लॉंग लेनी है लॉंग आपको इस तरह से साबुत लॉंग ना हो इस तरह से आप लॉंग का टुकडा ले लीजिए अब आपको इस जगे पर रखना है जहां पर आपको पसीना आता है तो आप इसे कागज में लपेट लीजिए और उसके बाद आप इसका उपयोग कर सकते हैं तो पहले आप इसे कागज में इस तरह से लपे करना है यह मंत्र है इस तरह से ओम वश वशी करने विश्मी कली ओम कली ओम वशी भूत स्वाहा इस मंत्र का उपयोग करना है और उसके बाद आपको इसको पीस कर पाउडर बना कर चाय में मिला देना है चुरन बना कर आपको चाय में मिला कर उस व्यक्ति को पिलाना है जिस व मिंटों में वो आपके वश में होगा, आपका दीवाना हो जाएगा, आपकी हर बात मानेगा, तो आप इसका उपयोग कीजिए, और अगर आपकी कोई और समस्या है, आप अगर हमसे कुछ और पूछना चाहते हैं, तो आप हमारे वीडियो में जो आपको नंबर दिखाई दे हैं, इसका उपयोग गलत भावना से ना करें, आपको बस याद रखना है, ये जो एक लॉंग है, ये आपको अभिमंतरित कर देनी है, ये उपाए आप किसी भी दिन कर सकते हैं, बस आपको ये रात्री के समय करना होगा, और जैसे मान लीजे, आपने से आज रात को किया, तो उसके बाद आपको 24 घंटे के लिए लॉंग को अपने शरीर से टच करते हुए रखना होगा, और उसके बाद आप इसका चूरन बना कर अगले दिन उस व्यक्ति को ये पिला दें, जो व्यक्ति आप जिसे अपने वश में करना चाहते हैं, वो व्यक्ति आपके वश में होगा, और आपकी कही हुई हर बात मानेगा, चाहे महिला हो या पुरुष, किसी को भी वश में करने के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं, तो आपने हमारा वीडियो देखा, उसके लिए धन्यवाद भक्तों, अगले वीडियो में फिर से आपको कोई और जानकारी दें कि इस जो हमने आपको उपाय बताया, जो हमने आपको मंत्र बताया, इसका गलत उपयोग बिल्कुल ना करें, कुछ खास बातों का ध्यान जरूर रखें, जैसे कि आपको ये बलड रिलेशन पे नहीं करना है, आपके रिष्टिदार पे नहीं करना है, आप इसे वैसे इस् झाल झाल